Hello children. Today we are going to read Swar and Vyanjan. आज हम पढ़ेंगे स्वर और व्यंजन। ठीक है? तो चलिए पहले शुरू करते हैं स्वर से। स्वर। ये कुछ स्वर हैं जिन्हें हम मात्रा के रूप में यूज़ करते हैं व्यंजन के साथ। इन स्वरों से बनती है मात्रा, जिसे व्यंजन पर लगाकर बनाते हैं हम शब्द। तो चलिए शुरू करते हैं अ। अ से अनार। आ। आ से आम। जैसे आपने बोला आ तो आपका पूरा मुंह खुल गया आ। ऐसे ही जब ये आ की मात्रा व्यंजन के साथ लगती है तो वो पूरा खुल जाता है आ करके, ठीक है? आ आ से आम। ई ई से इमली। यही है छोटी ई की मात्रा जो व्यंजन से पहले लगती है। देखो तो आप इसे कैसे बोलते हैं? ई ई से इमली। अब इसे रुक कर बोला ना आपने। ई ई ईख। देखिए स्वर को कितना लंबा लेके गए आप। ईख। तो इस बड़ी ई की मात्रा होती है व्यंजन के पीछे से, तो व्यंजन का स्वर खिंच गया फिर ई। ओ ऊ उ उ से उल्लू। ओ ऊ बड़े ऊ से ऊन। अब आपने छोटे ऊ को रुक कर बोला उल्लू। ओ उल्लू। ओ ऊन। लंबा खींचा ऊन। री से ऋषि। ए एड़ी। ए को रुक कर बोला ए ऐनक। लंबा खींच के बोला छोटी ए बड़ी ए। ए एड़ी। ए ऐनक। ओ ओखली। ओ औरत। छोटी ओ बड़ी ओ। जहाँ एक मात्रा छोटी ओ, दो मात्रा बड़ी ओ। ओ औ। जहाँ बड़ी मात्रा होती है उसको हम स्वर को खींच कर बोलते हैं। अंग। अंग से अंगूर। बड़ा अंग खाली। तो इस अंग की बिंदी भी जब स्वर के ऊपर लगती है, व्यंजन के ऊपर लगती है, तो स्वर की बिंदी व्यंजन के ऊपर लगते ही व्यंजन की आवाज़ नाक में से आने लगती है।
तो चलिए अब बारी आती है हमारे व्यंजन की। ये थे आपके स्वर जो मात्रा के रूप में यूज़ किए जाते हैं। अब चलते हैं व्यंजन पर। क क से कमल। ख ख से खरबूजा। ग ग से गगन। घ घ से घड़ी। अड़ खाली। च च से चम्मच। छ छ से छतरी। ज ज से जग। झ झ से झंडा। ञ ञ खाली। ट ट से टमाटर। ठ ठ से ठप्पा। ड ड से डमरू। ढ ढ से ढक्कन। ण खाली। त त से तरबूज। थ थ से थर्मस। द द से दवाई। ध ध से धनुष। न न से नमक। प प से पपीता। फ फ से फल। ब ब से बकरी। भ भ से भालू। म म से मछली। य य से यज्ञ। र र से रस्सी। ल ल से लट्टू। व व से वर्षा। श श से शलगम। श श से षटकोण। स स से सब्जी।
ह ह से हम। क्ष। देखिए कैसे बोलेंगे इसे, क्ष। क्ष क्ष से क्षत्रिय। त्र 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 से त्रिशूल और ज्ञ से ज्ञानी।